नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
1932 का खतियान लाकर रहेंगे सीएम चंपई। जगरनाथ महतो की पुण्यतिथि पर बीजेपी पर साधा निशाना। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन ने कहा है कि जगरनाथ बाबू ने हर समय अपने संघर्ष को जारी रखा, कभी भी रांची में समय नहीं बिताते थे। झारखंड का हित हो ऐसे हर काम के बारे में सोचते रहते थे। उनकी रुमाल से लेकर गाड़ी तक में झारखंडियत झलकती थी। वे अक्सर कहा करते थे कि शिक्षा विभाग कैसे दुरुस्त होगा, पारस शिक्षकों की समस्याओं का निदान कैसे होगा। कभी भी अपने सुख पर ध्यान नहीं दिया। उन्हें पूरा विश्वास है कि आज नहीं तो कल 1932 का खतियान आधारित नीति लाकर रहेंगे। वे बोकारो के चंद्रपुरा प्रखंड के अलार्गो स्थित उनके समाधि स्थल पर आयोजित श्रद्धांजलि सभा में बोल रहे थे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि जिस किसी को झारखंड व यहाँ की मिट्टी से दर्द है वह कभी भी बीजेपी को वोट नहीं दे। बीजेपी को यहाँ की जनता नहीं बल्कि खनिज संपदा प्यारी है। मुझे पूरा विश्वास है कि आज नहीं तो कल 1932 का खतियान आधारित नीति लाकर रहेंगे। झारखंड मौसम में बदलाव, तीन दिनों तक गरज के साथ बारिश। मौसम वैज्ञानिक ने कहा है कि झारखंड के मौसम की बात करें तो अगले तीन दिनों तक राज्य में कहीं-कहीं गरज और तेज हवाओं के साथ बारिश होगी। कहीं-कहीं वज्रपात होने की भी आशंका है। मौसम विभाग के प्रमुख ने बताया है कि 7 अप्रैल को तेज हवाएं चलेंगी, जिसकी रफ्तार 40 से 50 किलोमीटर के बीच हो सकती है। अभिषेक आनंद ने यह भी बताया है कि 8 अप्रैल को भी ऐसी ही स्थिति रहेगी, लेकिन हवा की रफ्तार 7 अप्रैल से थोड़ी कम रहेगी। इन दिन हवाओं की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहने का अनुमान है। वहीं 9 अप्रैल को झारखंड के दक्षिणी हिस्सों में कहीं-कहीं तेज हवाएं चलेंगी, गरज के साथ छींट पड़ सकते हैं। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर रहने की उम्मीद है। कुछ जगहों पर वज्रपात भी हो सकता है। गूगल पर सर्च के लिए लगेंगे पैसे, कंपनी वसूल सकती है फीस। दुनिया के सबसे पॉपुलर सर्च इंजन में से एक गूगल अब सर्च के लिए पैसे लेने की तैयारी कर रही है। जी हां, खबर है कि गूगल ऐसे कंटेंट के लिए यूजर्स से जल्द ही शुल्क वसूलना शुरू कर सकती है जो एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी से तैयार किए गए हैं। रिपोर्ट की माने तो अल्फाबेट के स्वामित्व वाली कंपनी गूगल अपने बिजनेस मॉडल में बदलाव कर राजस्व बढ़ाने के तरीकों पर विचार कर रही है। इसके लिए गूगल प्रीमियम एआई कंटेंट पर फीस वसूल सकती है। द गार्जियन की रिपोर्ट के अनुसार कंपनी अपनी प्रीमियम सब्सक्रिप्शन सेवाओं में कुछ एआई संचालित सर्च फीचर जोड़ने के बारे में भी विचार कर रही है। अगर ऐसा होता है तो यह पहली बार होगा जब गूगल अपनी किसी सामग्री के लिए कोई फीस चार्ज करेगा।
कल्पना सोरेन ने संभाली कमान, तैयार किया मास्टर प्लान। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने 21 अप्रैल को होने वाले उलगुलान रैली को सफल बनाने की तैयारी आरंभ कर दी है। रैली की कमान उनके हाथ में है। शनिवार को वह पहली बार इस सिलसिले में झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय कार्यालय पहुँची और कार्यकर्ताओं में जोश का संचार किया। उन्होंने नौ जिलों के जिला अध्यक्षों, जिला सचिवों और पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठक की और रैली को ऐतिहासिक बनाने के लिए जरूरी निर्देश भी दिए हैं। कल्पना सोरेन के साथ बैठक में झामुमो के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे भी शामिल हुए। कल्पना ने कहा है कि सभी जिला इकाइयाँ अपनी भूमिका निभाए। बैठक में सिमडेगा, लातेहार, खूंटी, चतरा, रांची, धनबाद, गुमला जिला की जिला इकाई से जुड़े पदाधिकारी शामिल हुए। लोकसभा चुनाव को लेकर राज्य स्तरीय बैठक, सील होगी झारखंड बिहार की सीमाएँ। लोकसभा चुनाव तैयारी को लेकर शनिवार को राज्य स्तरीय बैठक हुई। पलामू जिले के बिहार सीमा से सटे हरिहरगंज प्रखंड सह अंचल कार्यालय के सभागार में पलामू और बिहार के औरंगाबाद जिला के वरीय अधिकारियों ने बैठक की है। इसी क्रम में निष्पक्ष एवं पारदर्शी चुनाव संपन्न कराने को लेकर कई स्तर पर बातचीत की गई। एक दूसरे से समन्वय बनाकर कार्रवाई करने का निर्णय भी लिया गया। बैठक से पहले पलामू और औरंगाबाद के अधिकारियों ने फ्लैग मार्च भी किया है। बाद में हरिहरगंज थाना एवं इंटर स्टेट चेक पोस्ट पर भी सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया गया। कई दिशा निर्देश दिए गए। बैठक में पलामू के निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शशि रंजन, औरंगाबाद के निर्वाचन पदाधिकारी सह जिला अधिकारी श्रीकांत शास्त्री, पलामू पुलिस अधीक्षक तथा औरंगाबाद पुलिस अधीक्षक भी मौजूद थे। कल्पना सोरेन होंगी झारखंड की अगली सीएम, चंपई सोचे निशिकांत दुबे। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने कहा है कि जिस दिन सरफराज अहमद ने इस्तीफा दिया था, उसी वक्त उन्होंने कहा था कि सरफराज अहमद राज्यसभा के सदस्य होंगे और वह सच साबित हुआ। कल्पना सोरेन गांडे विधानसभा के उम्मीदवार होंगी, वह भी सत्य साबित हुई। अब तीसरी भविष्यवाणी यह है कि जिस दिन कल्पना चुनाव जीतकर आएँगी, धक्का मारकर चंपई सोरेन को बाहर कर देगी, वह इस प्रदेश की सीएम होंगी, क्योंकि हेमंत सोरेन को बेल मिलने नहीं जा रही है। दो बातें सत्य हो चुकी है, तीसरी बात भी सत्य होगी। वे शनिवार को दुमका में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। निशिकांत के मुताबिक यह चंपई सोरेन को तय करना है कि आंदोलनकारी नेता होगा या किसी की बहू, बेटा बेटी होने से नेता बन जाएगा। बीएसएल में गैस रिसाव से प्रभावित सात कर्मियों को अस्पताल से छुट्टी। बीएसएल प्लांट में शनिवार को गैस रिसाव से प्रभावित हुए कर्मियों से बोकारो के डीडीसी संदीप कुमार व सिविल सर्जन डॉक्टर दिनेश कुमार ने शाम में बोकारो जनरल अस्पताल जाकर मुलाकात की, उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। डीडीसी ने प्रभावित कर्मियों से घटना के संबंध में पूछताछ भी की है। उनका इलाज कर रहे डॉक्टरों से भी जानकारी ली। मौके पर civil surgeon doctor Dinesh Kumar ने भी घायल कर्मी से स्वास्थ्य की जानकारी ली। वहीं मौके पर जिला आपदा प्रबंधन पदाधिकारी शक्ति कुमार व अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। इधर बीएसएल प्लांट में गैस रिसाव के बाद प्रभावित कर्मियों के स्वास्थ्य में लगातार सुधार के बाद शनिवार दोपहर में सभी प्रभावित कर्मियों ने भोजन किया।
सभी की स्थिति सामान्य है। इनमें से सात कर्मियों को चिकित्सकों के परामर्श पर अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। उनके परिजन उन्हें घर ले गए। उल्लेखनीय है कि शनिवार की सुबह बोकारो स्टील प्लांट में गैस रिसाव हो गई थी। इस घटना में कुल 26 कर्मी प्रभावित हुए थे। बुढ़ा पहाड़ पहुँचे डीसी एसपी मतदान के लिए किया प्रेरित। लोकसभा आम निर्वाचन के मद्देनजर मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। शनिवार को जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शेखर जमुआर और पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार पांडे ने बरगढ़ प्रखंड के सुदूरवर्ती क्षेत्र बुढ़ा पहाड़ एवं हेसातू पंचायत का दौरा किया। नक्सल मुक्त बुढ़ा पहाड़ डीसी पहुँचे और वहाँ के मतदाताओं से 13 मई को पलामू लोकसभा के लिए मतदान करने की अपील की है। उपायुक्त ने कहा है कि क्षेत्र, जिला एवं देश के विकास में आप सभी अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। बाबूलाल ने कहा, जेल जाकर सलाह लेकर सरकार चलाना बंद करे, नहीं तो जाना पड़ेगा होटवार। लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी झारखंड के सभी विधानसभा क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं। बाबूलाल मरांडी शनिवार को रमना हाई स्कूल मैदान में आयोजित बूथ स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन में भाग लिया। कार्यक्रम में बाबूलाल का भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। बता दें, झारखंड प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सह सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आज हम आपके बीच बूथ स्तरीय कार्यक्रम में आए हैं। यहाँ आने का मुख्य उद्देश्य चुनाव में मिले वोट के प्रतिशत को 10 प्रतिशत बढ़ाना है। वहीं इस बार 10 प्रतिशत बढ़ाकर तिहत्तर प्रतिशत वोट करना है। उन्होंने झारखंड सरकार पर हमला करते हुए बोला कि झारखंड का हाल ही मत पूछिए, एक सीएम जेल में तो दूसरा उनके सलाह लेने जा रहा है। पलामू टाइगर रिजर्व में फिर दिखा बाघ। झारखंड के लातेहार जिले के पलामू टाइगर रिजर्व में अपने आसपास होने वाली किसी भी गतिविधि को भांप कर तस्वीर लेने वाले कैमरा ट्रैप में फिर से एक बाघ की तस्वीर कैद हुई है। पीटीआर के घने जंगलों में चार बाघों की उपस्थिति लगातार बनी हुई है। उनकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए अलग अलग जगहों पर सौ से अधिक कैमरा ट्रैप लगाए गए हैं। बाघ की मौजूदगी वाले इलाकों में कैमरा लगाने का सकारात्मक परिणाम दिख रहा है। बाघ की आकर्षक तस्वीर सामने आने से पीटीआर प्रबंधन में जहाँ खुशी की लहर है, वहीं दूसरी ओर सुरक्षा व्यवस्था को और पुख्ता कर दिया गया है। राज्यपाल ने झारखंड वित्त विधेयक को चौथी बार लौटाया। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने झारखंड विधानसभा द्वारा भेजे गए झारखंड वित्त विधेयक को एक बार फिर आपत्ति के साथ लौटा दिया है। राज्यपाल ने चौथी बार विधेयक वापस किया है। इस बार राज्यपाल ने कहा है कि वित्त विधेयक में जिस तरह के संशोधन व प्रावधान रखे गए हैं, वह पूरी तरह से केंद्र सरकार के अधिकार में हस्तक्षेप है। राज्य सरकार व विधानसभा ने जो प्रावधान व संशोधन किए हैं, यह उनके अधिकार क्षेत्र का नहीं। प्रावधान रखने या संशोधन करने का अधिकार सिर्फ केंद्र सरकार को है। राज्यपाल ने मुख्य रूप से तीन बिंदुओं पर आपत्ति जताई है।
झारखंड में 35 खेलों के साथ खेलो झारखंड का होगा आगाज। शिक्षा विभाग की ओर से खेलो झारखंड के आगाज की तैयारी कर ली गई है। इस बार 35 खेलों के साथ खेलो झारखंड की शुरुआत होगी। पिछले साल 30 खेल शामिल किए गए थे। खेलो झारखंड के माध्यम से ही राष्ट्रीय स्कूली खेलों के लिए झारखंड की टीम तैयार कर राष्ट्रीय भागीदारी के लिए भेजी जाएगी। प्रखंड से लेकर राज्य स्तरीय पर प्रतियोगिताओं का आयोजन होगा। इसकी शुरुआत 20 जून से होगी। शिक्षा विभाग ने इसके आयोजन के लिए नया एसओपी जारी किया है। इसके अनुसार नेहरू कप हॉकी और सुब्रतो मुखर्जी कप फुटबॉल प्रतियोगिता के साथ कुल 11 खेलों में प्रखंड से लेकर राज्य स्तर पर प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा। खूंटी डबल मर्डर केस में पूर्व विधायक व नक्सली दोषी करार। अपर न्यायायुक्त दिनेश कुमार की अदालत ने पुलिस के लिए मुखबिरी करने के आरोप में राम गोविंद व भूषण कुमार सिंह की हत्या मामले में आरोपी तोरपा खूंटी के पूर्व झामुमो विधायक पौलू सुरीन व नक्सली जेठा कच्छप को दोषी करार दिया है। इसके साथ ही सजा के बिंदु पर सुनवाई के लिए रांची की अदालत ने 10 अप्रैल की तिथि निर्धारित की है। अदालत ने कृष्णा महतो व तीन महिला आरोपियों को साक्ष्य के अभाव में बरी करार दिया है। वहीं इसी मामले में पीएफएलआई सुप्रीमो दिनेश गोप भी ट्रायल का सामना कर रहा है। अपर न्यायुक्त दिनेश कुमार की अदालत ने पूर्व झामुमो विधायक पौलू सुरीन व नक्सली जेठा कच्छप को जहां दोषी करार दिया, वहीं इस मामले में ट्रायल फेस कर रहे कृष्णा महतो व तीन महिला आरोपियों को साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया है। देवघर त्रिकुट रोपवे हादसा मामले में संचालक पर 9 करोड़ दंड लगाने पर सहमति। विधि विभाग ने देवघर की त्रिकुट रोपवे दुर्घटना की जांच रिपोर्ट के आधार पर इसके संचालक Damodar ropeway construction private limited पर 9 करोड़ 11 लाख रुपए का अर्थदंड लगाने और उसे ब्लैक लिस्ट करने के मामले में अपनी सहमति दे दी है। दुर्घटना के बारे में उच्च स्तरीय जांच समिति की रिपोर्ट के आधार पर झारखंड पर्यटन विकास निगम के निदेशक मंडल ने संचालक पर 9.11 करोड़ रुपए का अर्थदंड लगाने और ब्लैक लिस्ट करने का फैसला किया था। पर्यटन विभाग ने निगम के इस फैसले पर विधि विभाग से राय मांगी थी। बता दें, विधि विभाग ने इस मामले में सरकार को दी गई अपनी राय में कहा है कि जेडीडीसी के निदेशक मंडल की बैठक 26 अक्टूबर को हुई थी। इसमें निदेशक मंडल ने रोपवे के संचालक Damodar ropeway construction private limited पर 9.11 करोड़ रुपए का अर्थदंड लगाने और उसे ब्लैक लिस्ट करने का फैसला किया गया है। टाइगर जगरनाथ महतो को झारखंड ने किया याद। झारखंड टाइगर के नाम से विख्यात झारखंड के पूर्व शिक्षा एवं मद्य निषेध मंत्री जगरनाथ महतो को उनकी पहली पुण्यतिथि पर झारखंड ने शनिवार को भावभीनी श्रद्धांजलि दी। श्रद्धांजलि देने के लिए सूबे के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और झामुमो नेता कल्पना सोरेन भी पहुंची। जगन्नाथ महतो को श्रद्धांजलि देने के लिए लोग पहले उनके पैतृक गांव अलार्गो पहुंचे। बीएड कॉलेज ग्राउंड में स्टेज बनाया गया था। वहां झारखंड टाइगर जगरनाथ महतो की बड़ी सी प्रतिमा लगी थी। यहां आने वाले लोगों ने पुष्पांजलि देकर उनको अपनी श्रद्धांजलि दी है।
छत्तीसगढ़ से पाकुड़ जा रहे ट्रक में अचानक लगी आग। झारखंड के गुमला ज़िले के गुमला थाना क्षेत्र के तर्री जंगल बाईपास के समीप चलते ट्रक में अचानक आग लग गई। चालक ने सूझबूझ का परिचय देते हुए ट्रक को सड़क के किनारे खड़ा कर दिया और खुद ट्रक से कूदकर अपनी जान बचाई है। घटना में ट्रक का अगला हिस्सा व कागजात जलकर राख हो गए। ट्रक ड्राइवर ने बताया कि छत्तीसगढ़ के रायपुर से झारखंड के पाकुड़ जाने के दौरान गुमला में यह हादसा हुआ। खबर मिलते ही दमकल की गाड़ियाँ व गुमला पुलिस पहुँची। इसके बाद आग पर काबू पाया गया। बता दें, तोपचांची निवासी ट्रक चालक नेहरू कुमार ने बताया है कि रायपुर से काटा तार लेकर पाकुड़ जाने के क्रम में तर्री जंगल बाईपास के समीप अचानक पुल पर जोरों की आवाज़ सुनाई दी। नीचे उतरकर देखने पर कुछ पाइपों से धुआँ निकल रहा था। नीरज सिंह हत्याकांड के शूटर ने खाया कीटनाशक। कोयला नगरी के नाम से दुनिया भर में विख्यात धनबाद ज़िले में एक हत्याकांड के शूटर की तबीयत बिगड़ने के बाद जज ने उसे अस्पताल भेज दिया है। तो वहीं झरिया थाना में एक आरोपी ने कीटनाशक खा लिया है। दोनों को Shaheed Nirmal Mahato medical college and hospital में भर्ती कराया गया। शनिवार को कोर्ट में पेशी के दौरान नीरज सिंह हत्याकांड के शूटर सागर की तबीयत बिगड़ गई। जज के आदेश पर उसे तत्काल धनबाद के S N M M C H ले जाया गया। पेशी के दौरान सागर ने पेट में दर्द की शिकायत की थी। इसके बाद जज ने उसे मेडिकल कॉलेज अस्पताल ले जाने का निर्देश दिया। डायन होने का आरोप लगा महिला को मार डाला। झारखंड में एक बुज़ुर्ग महिला पर डायन होने का आरोप लगाते हुए उसकी हत्या कर दी गई है। टांगी से काटकर महिला को मार डाला गया। इस हमले में एक व्यक्ति घायल भी हुआ है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ़्तार कर लिया है। मामला राजधानी रांची के नगड़ी थाना क्षेत्र के कंभा टोली गाँव की है। गाँव की एक बुज़ुर्ग महिला पर डायन होने का आरोप लगाते हुए इस पर टांगी हमला कर दिया गया। हमले में महिला की मौत हो गई, जबकि एक अन्य व्यक्ति घायल है। घटना शनिवार को सुबह में हुई है। मामले में मृत बुज़ुर्ग महिला की पहचान बिरसी मिर्धा के रूप में हुई है। धनबाद का अनोखा चापाकल 24 घंटे निकलता है पानी। झारखंड में गर्मी आते ही कोयलांचल धनबाद में एक तरफ़ जहाँ पानी के लिए हाहाकार मचा है, वहीं दूसरी ओर सिंदरी की रंगामाटी आईएम टाइप कॉलोनी में एक सरकारी चापाकल कौतूहल का विषय बना हुआ है। इसकी खासियत यह है कि इस चापाकल में बिना हैंडल चलाए आठ साल से लगातार 24 घंटे पानी गिर रहा है। बता दें, धनबाद के सिंदरी में रंगामाटी के आईएम कॉलोनी में आठ वर्ष पहले बोरिंग के बाद धनबाद नगर निगम द्वारा सरकारी चापाकल लगाया गया था। स्थानीय निवासी विकास कुमार कहते हैं कि विधायक मद से 180 फीट गहरा चापाकल लगाया गया था। इस चापाकल से बिना हैंडल चलाए लगातार पानी गिर रहा है। इसमें न तो मोटर का इस्तेमाल हो रहा है और न ही मेहनत करने की ज़रूरत है।
रामगढ़ में वाहन की टक्कर से एक की मौत, दर्जन भर लोग घायल। रांची पटना मार्ग पर रामगढ़ थाना क्षेत्र की चुट्टूपालू घाटी में शनिवार को सुबह साढ़े दस बजे वाहनों की टक्कर में एक की मौत हो गई, जबकि दुर्घटना में दर्जन भर लोग घायल हुए हैं। इनमें चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, उन्हें रिम्स रेफर कर दिया गया। इधर सड़क हादसे के कारण रांची पटना हाईवे पर घंटों जाम लगा रहा, आवागमन काफी देर तक प्रभावित रहा। जानकारी के अनुसार रांची रामगढ़ फोर लेन पर ललकी घाटी में सुबह करीब आठ बजे एक हाइड्रा और हाईवा में टक्कर हो गई। इसमें हाईवा का ड्राइवर गंभीर रूप से घायल हो गया, उसे रामगढ़ सदर अस्पताल में इलाज के बाद रिम्स रेफर कर दिया गया। पलामू और जमशेदपुर से सैंतीस लाख रुपए बरामद। लोकसभा चुनाव को देखते हुए झारखंड की पुलिस अलर्ट मोड में है। राज्य के सीमावर्ती इलाकों में पुलिस लगातार जांच अभियान चला रही है। इसी कड़ी में शनिवार को भी जमशेदपुर और पलामू पुलिस ने अलग अलग जगहों पर वाहन जांच अभियान चलाया। इस दौरान आदित्यपुर थाना क्षेत्र के टोल प्लाजा के पास एक कार से पुलिस की एसटीएफ टीम ने बाईस लाख तीस हजार रुपये बरामद किया है, जबकि दूसरी तरफ पलामू में पुलिस ने एक स्कॉर्पियो से पंद्रह लाख कैश बरामद किया है। बता दें, जमशेदपुर के आदित्यपुर थाना क्षेत्र के टोल प्लाजा में पुलिस की एसटीएफ टीम ने एक कार से बाईस लाख रुपए नकद बरामद किए। गाड़ी मालिक से बरामद रुपए के संबंध में कागजात प्रस्तुत करने को कहा गया। पुलिस का कहना है कि कागजात को दिखाने के बाद ही आगे की कार्रवाई की जाएगी। राजद ने ममता भुइयां को बनाया पलामू से उम्मीदवार। राजद ने पलामू संसदीय सीट से ममता भुइयां को उम्मीदवार बना दिया है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने ममता भुइयां को पार्टी का चुनाव चिन्ह भी दे दिया है। हालाँकि इंडिया गठबंधन की ओर से इसकी आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई। राजद के नेता व कार्यकर्ता श्रीमती भुइयां के नामांकन की तैयारी में जुट गए हैं। वहीं श्रीमती भुइयां झारखंड के पूर्व मंत्री व जुगसलाई के पूर्व विधायक दुलाल भुइयां के भाई बलदेव भुइयां की पत्नी हैं। पलामू में श्रीमती भुइयां के सामने भाजपा प्रत्याशी व पूर्व डीजीपी बीडी राम होंगे। इधर इंडिया गठबंधन में पलामू व चतरा को लेकर पेंच फंसा हुआ है। बोकारो में प्राइवेट स्कूल की जांच के लिए नौ सदस्यीय जिला स्तरीय समिति। बोकारो के प्राइवेट स्कूल की जांच के लिए डीसी बोकारो विजया जाधव राय ने शुक्रवार को नौ सदस्यीय जिला स्तरीय समिति का गठन किया है। निजी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों के अभिभावकों की शिकायत पर समिति का गठन किया गया। बता दें, झारखंड शिक्षा न्यायाधिकरण अधिनियम 2017 में निहित प्रावधान के तहत निजी विद्यालयों में अध्ययनरत छात्र अभिभावकों की ओर से प्राप्त परिवाद पत्र में अंकित तथ्यों की जाँच के लिए जिला स्तरीय समिति का गठन किया गया। डीसी बोकारो की पहल से बोकारो के अभिभावकों ने राहत की सांस ली है। झारखंड अभिभावक संघ ने खुशी का इजहार किया है। निजी स्कूलों में जांच के लिए गठित जिला स्तरीय समिति में डीसी बोकारो अध्यक्ष हैं।
अर्जुन मुंडा पर हाई कोर्ट ने लगाया 1.2 लाख का जुर्माना। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस राजेश कुमार की अदालत ने याचिका में त्रुटि दूर नहीं होने पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा पर एक लाख पच्चीस हजार रुपये का हर्जाना लगाया है। अदालत ने उक्त राशि हाई कोर्ट के अधिवक्ता क्लर्क एसोसिएशन में जमा करने का निर्देश दिया है। हालांकि अदालत ने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा को अंतरिम राहत देते हुए पीड़क कार्रवाई पर रोक लगा दी है और मामले में सरकार से जवाब मांगा है। अगली सुनवाई 8 मई को होगी। इस मामले में पूछे जाने पर अर्जुन मुंडा के अधिवक्ता प्रशांत पल्लव ने बताया है कि सचिवालय घेराव के दर्ज प्राथमिकी के खिलाफ अर्जुन मुंडा की ओर से होली के अवकाश के एक दिन पहले याचिका दाखिल की गई थी। लोकसभा चुनाव में कोताही हुई तो नपेंगे अफसर। के रवि कुमार। झारखंड के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार ने शनिवार को धनबाद के समाहरणालय सभागार में धनबाद, बोकारो, गिरिडीह व देवघर जिले में लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि चुनाव शांतिपूर्ण, निष्पक्ष व भयमुक्त वातावरण में संपन्न कराने के लिए पूरी तरह सजग रहे। अपराधी, असामाजिक तत्वों, उपद्रवियों व मतदाताओं को प्रभावित करने वाली सूची थाना स्तर पर तैयार कर उन पर कार्रवाई करें। इसमें किसी तरह की कोताही होने पर संबंधित अधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.